अमेठी में बीते 24 घंटे हादसों की नाम रहे। दावो पर सवालिया निशान खड़े हो गए हैं। इसका क्याना है कि प्रथम द्रश्टिया मामला लग रहा है कि गौवन शिम्रत अवस्ता में रहा और किसे जानवन ने उससे अफनान निवाला बनाया है। लाल जांच के जा रही है और शब को दफ्राने की कारवाही के जा रही है। इसका क्या नाम है आपका? बरुम कुमार मिच्ट, बिशारापूरक प्रधान प्रतनी दी। क्या घटना हुई है? मौके पे गाउदारा सुचित किया गया हमको तो हम मौके पे पहुँचके वरन वन टू पे कॉल करके प्रसाशन को सुचित किये। सुचित करने के बाद प्रसाशन अपना काम कर रहा है। क्या मिला है गाउदारा पास को है उसको जहारदार हतियार से मारा गया है। अब डाक्टर साहब आए हैं जैसे जो भी होगा वो उसका करने इसका समी का रही है। जिनेश कमार्तिवारी है। क्या घटना हुई है। गाई की हत्या। कब पता लगा आप लगो। हमें सुबा पता लगा। पुलिस को सुचना दिये है। सो नमबर बुलाई गई है। दूसरे घटना करम में अमेठी के बुदवार को राय बरेली सुल्तानपूर मर्ग पर साड़ा खाथसा हो गया। जिसमें एक बुसुर्ग की जान चली गए। बताया जा रहा है कि मुनतक मुकदमे की पैरवी में जा रहा था। उसी समय ट्रकर ने उसकी बाइक में टकर मार दी। सड़क पर गिनने से उसकी मौत हो गई। बताया जा रहा है कि मुनतक ने हेलमेट पहन रखा होता तो शायद जान बच सकती थी। मिली चानकारी करनुसा घटना जिले के जैस कोटवाली के अंतरगत कासिंपूर पैट्रोल पंप की है। कोटवाली शित्र के पूरे जहली गोरियाबाद निवासी जगजीवन पाल का वारी गंज। तहसील में जमीन को लिकाल बाद विवाद चल रहा था। आज मुकदमे की तारिक थी जिसमें जगजीवन घर से बाइक से निकले थे। अभी वो कासिंपूर पैट्रोल पंप के पास पहुंचे थे। के पीछे से आए 21 रफतार ट्रक ने बाइक में श्रानक टकर मार दी। और टकर से वुज़ूर के सड़क पर गिर के असानिये लोगों ने दोड़कर ट्रक को रोका और पुलिस को सूचना दी। इधर ग्रामीन जगजीवन को पीछसी लेकर पहुंचे जहां पर डॉक्टर उन्हें उसे इम्रत घोशित कर दिया। क्या नमई आपको कैसे क्या हुआ यह कैसे क्या हुआ अचा ट्रेक कहा से आरे ट्रिक।